नमस्कार साथियों, यह काफ़ी लेटेस्ट न्यूज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। supreme court ने love marriage पे एक ऑर्डर पास किया है। इस ऑर्डर के अंदर supreme court ने बताया है कि जो लोग love marriage करते हैं उनकी कैसे सुरक्षा होनी चाहिए। supreme court में एक पीआईएल फाइल किया गया था, उस पीआईएल पे supreme court ने यह ऑर्डर पास किया। supreme court ने कहा है कि जो भी बालिग शादी करते हैं उनको शादी करने के बाद से कुछ गाइडलाइंस गवर्नमेंट को जारी किया है कि जब तक गवर्नमेंट इस पर कोई एक्ट नहीं बना देती तब तक supreme court के गाइडलाइंस को फॉलो किया जाए। बहुत जगह ऑनर किलिंग के नाम पर हत्याएं हो रही थी, प्रेमी जोड़ों को मारा जा रहा था, सुसाइड हो रहे थे। इनको मद्देनजर रखते हुए supreme court ने यह ऑर्डर किया है। सबसे पहले supreme court ने यह बोला है कि जिन लोगों ने बालिग हैं, जो लोग बालिग हैं और उन्होंने अपनी मर्जी से शादी कर ली है, उनकी शादी कोर्ट में रजिस्टर्ड है, तो उनकी शादी को पुलिस को सुरक्षा देना अनिवार्य है। पुलिस को सुरक्षा देना ही देना है। लोकल पुलिस अगर उनके जान को खतरे हैं, कपल के जान को खतरे हैं, तो लोकल पुलिस को सुरक्षा देना है। यदि कोई पुलिस वाला, supreme court यह भी कहता है कि यदि कोई पुलिस वाला उस कपल को परेशान करने के लिए किसी भी तरह का कोई स्टेप लेता है तो उन पुलिस वालों के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज होना चाहिए। यह भी supreme court अपने गाइडलाइंस में कहता है। साथ ही साथ supreme court तो यहाँ तक जाता है और वह यह भी कहता है कि राज्य सरकारों को ऐसा करना चाहिए कि उन्हें एक सेफ होम बनाना चाहिए। सेफ होम का मतलब हुआ कि वहाँ पे जो कपल शादी करें, एक मिनिमम रेंट पे, मिनिमम कुछ शुल्क के ऊपर उन्हें कम से कम एक साल रहने देने का समय भी देना चाहिए। तो supreme court यदि ऐसे मामलों में इस तरह के निर्देश देता है और आपको ऐसे कानून की जानकारी है, supreme court के निर्देश की जरूरत जानकारी है, तो आप जब शादी कर लेते हैं, कोर्ट मैरिज कोर्ट में रजिस्ट्रेशन हो जाता है आर्य समाज में शादी करने के बाद, तो आपको बिल्कुल डरने और भयभीत होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब supreme court का निर्देश, supreme court का ऑर्डर आपके साथ है और कोई भी पुलिस या कोई भी संस्था, अगर आप बालिग हैं, जेन्युइन तरीके से आपने शादी की है, तो आपके बीच नहीं आ सकता, आपको परेशान नहीं कर सकता। धन्यवाद।